इसके जस्ट बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है congratulation you are eligible for a loan amount दो लाख रुपए। मुझे दो लाख रुपए की जरूरत थी। फाइनली दोस्तों अभी मैं बैठा हुआ था, बैठे बैठे मैंने एक बार देखा कि मेरे पास एक नोटिफिकेशन आता है जो कि मैं आपको भी यहाँ पे दिखा देना चाहूँगा, जो कि indusind bank की तरफ से आता है। अभी दो घंटे पहले ही आया हुआ था। आज है छः जनवरी 2023 की बात कर रहा हूँ मैं। अभी मेरे पास लिखा हुआ है, इसमें मैं क्लिक करता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दिया जाए। Hi Amar Singh, complete your application Indian online personal loan and enjoy zero processing fees. तो यहाँ पर मेरे को ये अब एप्लीकेशन जो है इसे कंप्लीट करने के लिए बार बार कहा जा रहा है। देखिए यहाँ पर आप लोगों को loan मिलता नहीं है और ये मुझे loan देने के लिए परेशान है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि indusind bank से आप कैसे personal loan ले सकते हैं। मैं दो लाख रुपए loan के लिए अप्लाई करूंगा। और एक अच्छी बात यह है जो कि मुझे पता चला कि जब मैं इस loan के लिए अप्लाई करने जा रहा था तो वहां पर दिखाया गया कि भाई कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं ली जाएगी, कोई भी GST नहीं लगेगी, कोई भी Stamp Duty नहीं लगेगी। ये सबसे अच्छी बात होती है। कई बार क्या होता है जब हमें personal loan की रिक्वायरमेंट होती है, हर बैंक या हर एप्लीकेशन ये जानती है भाई कोई ना कोई मजबूरी जब भी बंदा लेता है तो बंदे के पास ठीक है loan तो दिया जा रहा है, उस पर इंटरेस्ट लिया जा रहा है वो भी ठीक है, लेकिन प्रोसेसिंग फीस के नाम पर आपके पैसे लूटे जाएंगे, GST के नाम पर लूटे जाएंगे, Stamp Duty के नाम पे पैसे लूटे जाएंगे, तो आपके पास ना बहुत ज़्यादा एक तरह से बैलेंस बन जाता है जो आपको पे करना पड़ जाता है। देखिए ये वीडियो कोई स्पॉन्सर नहीं है, मैंने कोई पैसे लेकर वीडियो नहीं बनाना है, मैं आपको जो रियलिटी सारा कुछ वही करके दिखाना है। आपको ये बताऊंगा अगर पचास हज़ार रुपये लेते हो, दो लाख लेते हो, एक लाख लेते हो, कितना आपको ऊपर चार्जेस लगेगा, सारा कुछ कैलकुलेशन कर देखेंगे भाई एक साल के लिए, दो साल के लिए लेते हैं तो टोटल कितना आप पे करेंगे, एक्स वाई जेड पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात और बताना चाहूंगा आपको कि मैं ऑलरेडी इस पर एक बार हमने बातचीत किया हुआ था, हमने एक बार वीडियो बना के आप लोग शेयर किया हुआ था, लेकिन ये बार बार मेरे पास नोटिफिकेशन आ रहा, फिर मुझे समझ में आया यार क्यों ना एक बार मैं अपने इस चैनल पर आप लोग जानकारी जरूर शेयर करूँ, काफ़ी लोग लेना चाहते हैं तो उनके लिए क्या ये बेस्ट ऑप्शन होगा या नहीं होगा। दोस्तों मैंने Loan Apply करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, सिंपल से आपको उस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको अपना नाम इंटर करना, नाम इंटर करने के बाद अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपनी ईमेल आईडी डाल लेना है, कंपनी का नाम डाल लेना है और जो भी आपका वर्क एक्सपीरियंस है आप उसको डालेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद जैसे देखेंगे दोस्तों कि मैं यहाँ पे indusind bank loan apply करने के लिए एलिजिबल हूँ। देखिए दोस्तों मैंने आपको ये प्रोसेस क्यों बताया, हालांकि आप चाहें तो इसको डायरेक्टली भी कर सकते हैं, लेकिन देखिए इस प्रोसेस से आपको एक फायदा होगा। फायदा यही होगा अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं, जब भी इसके आगे आप कंटिन्यू करेंगे तभी आपको अपने पूरी और डिटेल को फिलअप करना पड़ेगा। नहीं तो क्या होता है कि अगर आपके आप एलिजिबल नहीं है, आप जाते हैं अप्लाई करते हैं, एलिजिबल भी नहीं होते हैं और आपके सिविल में एक इंक्वायरी लग जाती है जिसकी वजह से आपका सिविल भी खराब होता है। लेकिन अभी आपको पहले ही पता चल चुका है आप एलिजिबल हैं तो आगे आप कंटिन्यू करिए, एलिजिबल नहीं है तो आप इसको रहने दीजिए, आपके पास एक ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन आप इस वीडियो कंप्लीट जरूर देखिएगा, चाहे आप एलिजिबल हो या ना, उससे आपको फायदा क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। अगर आप एलिजिबल नहीं है तो आप अपने फैमिली में किसी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, आपको ये पता चल जाए भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लग रहा है, इसमें क्या क्या फीस वगैरह लग रही है, ताकि आप उनके जरिए भी चाहे तो अपने लिए पैसा कलेक्ट कर सकते हैं या आप उनके लिए पर्सनली अप्लाई भी कर सकेंगे।
इसके बाद दोस्तों आप बैंक के इस पेज पे आ जाएंगे, जहां पर सबसे पहले आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डाल देना है। इसके जस्ट बाद अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, अपनी एक ईमेल आईडी को डाल देना है और जो भी आपका करंट पिन कोड है उस पिन कोड को डालेंगे, टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद वेरीफाई मोबाइल नंबर पे आप क्लिक कर देंगे तो जो आपका मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालकर आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपका फर्स्ट नेम लास्ट नेम आपको दिखा दिया जाएगा, आपका पैन कार्ड नंबर भी दिखा दिया जाएगा, नेशनैलिटी आपकी इंडिया आ जाएगी। इसके बाद जेंडर आपको सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल। इसके बाद आप अपने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को एंटर कर लेंगे। जस्ट इसके बाद आपको ये टाइप करना होता है कि आप सैलरी पर्सन या सेल्फ एम्प्लॉयर हैं। इसके बाद आपको अपने यहाँ पे इनकम रेंज को सेलेक्ट करना होता है कि आपकी इनकम पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस हज़ार के बीच में या पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार के बीच में। तो यहाँ पे एक अच्छी बात यह भी, अगर आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये है तो भी आप एक इस loan के लिए एलिजिबल हो जाते हैं अप्लाई करने के लिए। इसके बाद दोस्तों आपको लास्ट वाले ऑप्शन में नो ही रहने देना है। इसके बाद टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, सिंपल सा नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में दोस्तों आपको बताना होता है कि भाई आपकी रिक्वायरमेंट कितनी है। यहाँ पर आपको जो मिनिमम अमाउंट मिल सकता है वो तीस हज़ार रुपये है और जो आपको मैक्सिमम दिया जा सकता है वो पाँच लाख रुपए है। तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके भी सेट कर सकते हैं, आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं कि आपको loan की कितनी जरूरत है, कितना आपको loan यहाँ से चाहिए होगा। जैसा कि दोस्तों मैं अपने केस की बात करूँ तो मेरे को यहाँ पे दो लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है, मैं यहाँ पे दो लाख रुपए टाइप कर लेता हूँ। इसके जस्ट बाद देखेंगे यहाँ पर आपको तीनों टाइम दिया जा रहा है सेलेक्ट करने के लिए। आप यहाँ पे बारह महीने से लेकर के अड़तालीस महीने तक के लिए loan ले सकते हैं। तो फाइनली मैंने यहाँ पे डिसाइड किया कि मैं इसे चौबीस महीने के लिए लेता हूँ। इसके बाद हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। लेकिन एक बात और बताना चाहूँ, हो सकता है शायद आपको पांच लाख रुपए से ज्यादा की रिक्वायरमेंट है, तो नीचे आपको एक ऑप्शन दिया जा रहा है do you need more than five lakh, मतलब पांच लाख से भी ज्यादा चाहिए तो आप यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके पांच लाख रुपए से ज्यादा के लिए भी अप्लाई कर पाएंगे। अभी फिलहाल हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको आपका आधार कार्ड का नंबर डालना होगा। आधार कार्ड का नंबर डालने के बाद आपके आधार कार्ड से जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालकर आपको वेरीफाई कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस दिखाया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा क्या ये आपका करंट और परमानेंट एड्रेस सेम है। अगर सेम है तो यस पे क्लिक करिए। कई बार ऐसा होता है कि हमारा एड्रेस, जैसे कि मान लीजिए हम गाँव में रहते हैं, हमारा वहाँ का एड्रेस है, करंट एड्रेस कुछ और है, तो हम यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे, जो करंट एड्रेस है उसको यहाँ पर हम इंटर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ओनर टाइप्स पूछा जाता है कि जहां पर आप रहते हो वो आपका घर है, रेंट पे है या पेरेंट्स का है, जो भी होगा आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि लिविंग here since, मतलब कितने समय से आप यहाँ पे रह रहे हैं, ईयर और मंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप डाल लें। मान लीजिए आप डेट ऑफ बर्थ से रहते हो, आपको अट्ठाईस साल चार महीना हो गया होगा, तो जिस तरीके से भी होगा आप उसको यहाँ पे इंटर कर लेंगे। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पे जो प्रोसेसिंग हो रहा है उसमें काफी समय लग गया, मैं काफी देर से वेट भी कर रहा हूँ, अभी मैं देख रहा था। तो यहाँ पे देखिए अब करते करते क्या हुआ कि ये वहां से पेज वहां पे आगे नहीं बढ़ा। हो सकता है शायद आपके साथ ही प्रॉब्लम है, मैंने कहा इस पार्ट को भी इंक्लूड किया है ताकि आगे आपको पूरा समझ में आ जाए। इसके जस्ट बाद दोस्तों देखेंगे जो आपने यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर किया था उसी मोबाइल नंबर के व्हाट्सएप पे आपको यहाँ पे पूरी जानकारी शेयर की जाती है, जैसे कि नाम के साथ कि आपने loan के लिए अप्लाई किया था, आपका जो loan था वो कंप्लीटली अभी नहीं हो पाया है, और आपको यहाँ पे लिंक भी शेयर किया जाएगा ताकि आप उस पर लिंक पे क्लिक करके इसे दोबारा से यहाँ पे अप्लाई कर पाओ। जैसा कि आप देख पाएंगे, फिर सिंपल से मैं दोबारा लिंक पे क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर एक सवाल बनता है कि क्या अब हमें यहाँ पे पूरी डिटेल दोबारा से फिलअप करनी पड़ेगी? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप देखेंगे आपको साइड में एक मिल जाता है रिज्यूम का ऑप्शन, सिंपल से आपको उस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो आपने मोबाइल नंबर डालते हुए अप्लाई किया तो सिंपल से आपको उसी मोबाइल नंबर को डालना है और रिज्यूम एप्लीकेशन पर सिंपल से क्लिक कर देना। आपके पास एक ओटीपी आ जाएगा और लास्ट पेज पे आप दोबारा से चले जाएंगे, आपको दोबारा डिटेल फिलअप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जिसमें कि जो हमारा लास्ट पेज था वो हमारा यहाँ पर यह था कि सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि भाई आपके कंपनी का नाम क्या, आप नाम टाइप कर देंगे। आपकी कंपनी प्राइवेट है या लिमिटेड कंपनी जैसी भी होगा आप उसको टाइप करेंगे। इंडस्ट्री किस टाइप की है, आप मैन्युफैक्चरिंग है या डॉक्टर की है, सर्विस की है, जो भी होगा आप उसको टाइप करेंगे और यहाँ पे अपने ऑफिस का कंप्लीट एड्रेस फिलअप करेंगे। इसके बाद आपको अपने ऑफिस का पिन कोड भी इंटर करना होगा, ऑफिस की ईमेल आईडी डालनी होगी और डेजिग्नेशन को भी यहाँ पर डालना होगा और करंट टाइम में आप यहाँ पर कितने समय से जॉब कर रहे हैं आपको ये भी डालना होगा। इसके अलावा आप टोटल एक्सपीरियंस कितना हो चुका आपको जॉब करने का, यानी कि 10 साल 15 साल जो भी होगा आप उसको यहाँ पर एंटर कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बात और भी क्लियर करना चाहूँ, जैसे कि यहाँ पर एक ऑफिस की ईमेल आईडी को मांगा जा रहा है तो आप ऑफिस की ईमेल आईडी को ही इंटर करेंगे। अब यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मैं सुविधा बता सकता हूँ, जैसे कि मान लीजिए कि जिस कंपनी में काम कर रहा हूँ, मान लीजिए कि Amar Gyan private limited company में काम कर रहा हूँ। अब मैं उस कंपनी का एक ऑफिस की एक पर्सनल ईमेल आईडी तो होगी होगी ऑफिशियल ईमेल आईडी, उसके साथ साथ जैसे मान लीजिए अगर मैं ऐसे मैनेजर की पोस्ट पर जॉब कर रहा हूँ या मार्केटिंग देख रहा हूँ तो मेरे पास एक अपनी ईमेल आईडी उस कंपनी के थ्रू मिलती भी है, मैं उसके थ्रू अपने क्लाइंट से बात कर सकता हूँ, तो मैं उस अपनी ईमेल आईडी को भी डाल सकता हूँ या इवन उससे मैच करते हुए किसी ईमेल आईडी को आप डाल सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा जो भी ईमेल आईडी डालोगे अभी आप उस ईमेल आईडी पे एक ओटीपी रिसीव करना होगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना होगा। इसलिए मैं वो क्लियर करके चलना चाहूंगा कि आप ईमेल आईडी बना भी बना के भी डाल सकते हो, अगर आप ऑफिस की डाल तो ज़्यादा अच्छी रहेगा। और यहाँ पे एक सवाल ये बनता है भाई इसमें होगा क्या? देखो कई बार तो क्या होता है कि वैसे मैं अपनी पर्सनल बात बताऊं तो मैंने अभी तक करीब पाँच छः loan ले चुका हूं, पंद्रह बीस क्रेडिट कार्ड है। हाँ ऑफिस की ईमेल आईडी डालते हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं होगा इस पर बहुत ज़्यादा वेरिफिकेशन वगैरह के लिए कॉल आती हो या इंक्वायरी की जाती हो। लेकिन हाँ डालते हैं इसलिए कि कभी फ्यूचर में जरूरत पड़ जाए तो वहाँ पर इंक्वायरी की जा सके। लेकिन अभी जो हमने ईमेल आईडी डाला है, जस्ट उस ईमेल आईडी पर एक ओटीपी आया, मेरे को उस ओटीपी को डाल करके यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। लेकिन इसके अलावा अगर आप चाहें तो इसके नीचे एक स्किप का भी ऑप्शन मिलता है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। मतलब जरूरी नहीं है कि भाई अभी ईमेल आईडी भी डालो और ओटीपी डालो, स्किप का भी ऑप्शन है। इसके जस्ट बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है congratulation you are eligible for a loan amount दो लाख रुपए। मुझे दो लाख रुपए की जरूरत थी, मैंने दो ही लाख रुपए डाला था, तो यहाँ पे दो लाख रुपए के लिए मैं एलिजिबल हो चुका हूँ। और आप यहाँ पे देखेंगे कि जो मैं मिनिमम अमाउंट ले सकता हूँ वो तीस हजार रुपए का ले सकता हूँ, जो मैक्सिमम जो मैंने खुद से इंटर किया हुआ था दो लाख रुपए में वो यहाँ पे ले सकता हूँ। सो दोस्तों मैं इसको मैं यहाँ पे दो लाख रुपए भी रहने देना चाहूंगा। और यहाँ पे चलेंगे और जो ट्यूनर टाइम दिया गया बारह से अड़तालीस महीने के लिए, मैं इसको यहाँ पर भी चौबीस महीने के लिए ही रहने दूंगा। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि अगर हम इसे रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह देखें तो क्या होगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें, अभी यहाँ पर आप देख पाएंगे कि साढ़े सोलह परसेंट का यहाँ पे इंटरेस्ट लगाया जा रहा है, ठीक है। अगर इसे हम 24 महीने जब ईएमआई को कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पर हमारी ईएमआई आती है नौ हज़ार आठ सौ।
रुपया। यहाँ पर एक सबसे अच्छी बात यह है कि प्रोसेसिंग फीस जीरो है, कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं लिया जा रहा है, कोई भी Stamp Duty नहीं ली जा रही है, कोई भी GST नहीं ली जा रही है। एक ये सबसे अच्छी बात है, सिर्फ आप loan लीजिए, इंटरेस्ट पे करिए, बात खत्म, कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं, कोई GST नहीं, कोई Stamp Duty नहीं। ये सबसे अच्छी बात है। और अभी तक मैंने जितने भी loan लिए उसमें से ये सबसे पहला ऐसा loan होगा जहां पर इस तरीके के कोई भी चार्जेस नहीं लगाए जा रहे हैं। और यहाँ पर एक सवाल ये बनता है रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में, तो भाई मैंने अभी जो loan लिया हुआ है साढ़े सोलह परसेंट का मुझे बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से भी मिला हुआ था, इक्कीस परसेंट का कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से मिला हुआ था, साढ़े तेरह परसेंट मुझे I D F C first bank का मिला हुआ था। ओवरऑल देखेंगे आप खुद से डिसाइड कर पाएंगे, ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, मिडिल रेंज में है। अब दोस्तों यहाँ पर एक सवाल ये बनता है कि अगर हम दो लाख रुपए चौबीस महीने के लिए लेते हैं, नौ हज़ार आठ सौ चालीस रुपए के हिसाब से बारह चौबीस महीने के लिए जब पे करेंगे तो टोटल कितना पे कर रहे हैं, ये तो हमारा यहाँ निकलना चाहिए ना। जब भी इस वीडियो को देखने का फायदा होगा, जब भी तो आप वीडियो को लाइक करेंगे, उसे लाइक तो कर ही दिया होगा, इतनी उम्मीद हम करते हैं, आप पे भरोसा करते हैं, आप एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे इसको कैलकुलेशन करते हैं हम, नौ हज़ार आठ सौ चालीस इंटू ट्वेंटी फोर। जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकेंगे आप दो लाख छत्तीस हज़ार एक सौ साठ रुपये हम इन्हें चौबीस महीने में रीपेमेंट करेंगे टोटल अमाउंट, यानी कि छत्तीस हज़ार एक सौ साठ रुपये इनको हम फालतू दे रहे हैं। अगर छत्तीस हज़ार रुपये हम उनको फालतू देते हैं तो आप इस तरीके से इसको कैलकुलेशन करके देख लेना कि आपके लिए महंगा है या सस्ता है। ओवरऑल मेरे हिसाब से तो ठीक ठाक है, बहुत अच्छा भी नहीं है, बहुत बेकार भी नहीं है। और दोस्तों यहाँ पर एक सवाल ये भी बनता है कि भाई तुमने चौबीस महीने के लिए लिया हुआ था, दो लाख रुपए लिया, तो मान लो मुझे कम लेना हुआ या कम टाइम के लिए लेना, लेना हुआ, ये हो सकता है शायद मुझे अड़तालीस महीने के लिए लेना हुआ, तो क्या उस पर ऐसा तो नहीं है हम उसको कम ज़्यादा करें उसकी वजह से प्रोसेसिंग फीस लग जाए, GST लग जाए या Stamp Duty लग जाए। तो भैया मैंने यहाँ पे सारा कुछ करके देख लिया, यहाँ पर कोई भी इंटरेस्ट, कोई भी GST, कोई भी Stamp Duty नहीं लग रही है। आप अमाउंट चाहे कम लीजिए, चाहे ज़्यादा लीजिए, चाहे कम समय लीजिए, चाहे ज़्यादा समय के लिए लीजिए। तो दोस्तों हमने इसमें कैलकुलेशन भी करके देख लिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट को भी देख लिया, टोटल loan अमाउंट को भी देख लिया, ट्यूनर टाइम को भी देख लिया। अब यहाँ पर देखिए, अगर आप इससे, मैं आपको अपनी रियल बात बताता हूँ कि मेरे को loan की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे आपको पहले पता होगा, इससे पहले मैंने आपको कई सारी वीडियो भी शेयर कर दिया है, जैसे मैंने कि I D F C first bank से लिया हुआ है, कोटक महिंद्रा बैंक से लिया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे क्रेडिट एप्लीकेशन से लिया हुआ है, तो कई सारे मैंने loan लिए हुए हैं। इस loan को लेने का मेरा कोई इरादा नहीं था, लेकिन मैं सोचा था इसको अप्लाई करके प्रोसेस बताता हूँ। फिर जब मैंने ये देखा यार जब तक हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट का नहीं पता चलेगा, जब तक हमें यहाँ प्रोसेसिंग फीस का, GST का, Stamp Duty का पता ही नहीं चलेगा, तो वीडियो बनाने का क्या फायदा मिलेगा। इसके लिए मैंने एक कंप्लीट वीडियो आपको यहाँ तक शेयर की। लेकिन अब इसमें क्या हुआ होगा, मेरे सिविल में एक इंक्वायरी लगी जिससे एक दो पॉइंट माइनस ही होगा अगर मैं loan लूँ या ना लूँ। तो यार इस बात के लिए तो एक लाइक होना चाहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अब इसके आगे क्या प्रोसेस होगा, इसके आगे प्रोसेस आपके पास केवाईसी होगी, अपने बैंक अकाउंट डिटेल को आप यहाँ पे एंटर करेंगे और आपके बैंक अकाउंट में बैलेंस सारा सारा आपके ट्रांसफर किया जाएगा। और उसके बाद जो आपका बैंक अकाउंट जो आप यहाँ पे एंटर करते हैं, आपके उसी बैंक अकाउंट से ही पर मंथ की ईएमआई यहाँ से डेबिट होया करेगी। और दोस्तों मुझे एक बात जरूर आप लोग बताइएगा, जैसे देखिए मेरे को अभी तक जितने loan मैंने अभी तक अप्लाई किए हुए हैं, मोस्टली वो loan ऐसे हैं जो कि मेरे को सिविल बेसिस पे प्री अप्रूव्ड बेसिस पे ही मुझे मिले हुए हैं, जिसके लिए मुझे कोई इनकम प्रूफ देने की जरूरत नहीं पड़ी। जब आप इस loan के लिए अप्लाई करेंगे, अगर आपका सिविल ठीक ठाक हो, शायद आपको प्री अप्रूव्ड मिल जाए, आपसे शायद कोई इनकम प्रूफ ना लिया जाए। लेकिन जो भी रहेगा प्लीज़ मुझे एक बार कमेंट जरूर बताइएगा कि आपके सीन में मतलब आपके साथ क्या सीन बना कि मतलब आपसे कोई इनकम प्रूफ रिक्वायरमेंट की गई या प्री अप्रूव दे दिया गया या कितने loan के लिए आपने अप्लाई किया, क्या सिचुएशन है, प्लीज़ मुझे कमेंट कर जरूर बताइएगा। अभी फिलहाल मेरे पास ये बार बार मैसेज ये आता है कि लिमिटेड पीरियड ऑफर है, जहाँ पर आपके पास कोई भी प्रोसेसिंग फीस, कोई GST, कोई यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें नहीं ली जाएंगी। और दोस्तों यहाँ पर कुछ लोगों का एक सवाल ये बनता है बार बार कि भैया अगर आपने इस loan के लिए अप्लाई किया था, क्या इसमें आपका बैंक अकाउंट था? तो भाई ऐसा बिल्कुल नहीं है, मेरा बैंक अकाउंट इसमें नहीं है, तो भी मैं इस loan के लिए एलिजिबल था, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैटर करते हैं। अगर आपका सिविल ठीक ठाक होता है तो आपको कई सारे बैंक अपने आप ऑफर करते हैं, भाई आप loan लो, क्रेडिट कार्ड लो। अभी तक मेरे साथ भी यही सीन बनता आया हुआ है। और दोस्तों मैं पर्सनली आपको एक बात जरूर कहना चाहूंगा, अगर आपका किसी बैंक में अगर अकाउंट है, चाहे वो किसी भी बैंक में हो, तो उस बैंक से जरूर ट्राई करिए, हो सकता है आपको प्री अप्रूव्ड और कम इंटरेस्ट पर शायद loan मिल जाए, तो एक बार उस चीज़ को आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, जाकर क्लिक करिए और अप्लाई करके कंप्लीट प्रोसेस को देखिए। जो भी रहेगा प्लीज़ मुझे कमेंट कर बताइएगा, हो सकता है इसके बारे में आगे और कोई भी जानकारी होगी मैं आपसे जरूर शेयर करना चाहूँगा। और इसके अलावा हमने कई सारे loan की वीडियो बनाई रखी है, आप जाकर उस प्ले लिस्ट को चेक कर सकते हैं और सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।